नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे SSC MTS के बारे में। एक स्टूडेंट कमेंट किया है कि सर इस बार SSC MTS का Exam review होगा कि नहीं, उसके बारे में आज हम लोग बात करेंगे। ये वाला एसएससी तरफ से नोटिस जो आया था अगस्त में, ये वाला नोटिस है जो 18 तारीख आठवां महीना 2021 को पब्लिश हुआ था। या अब एसएससी का कोई भी एग्ज़ाम आप Exam review ले सकते हैं कि नहीं सकते हैं, उसके बारे में बात करेंगे आज। Anyone found to be disclosing, publishing, reproducing, transmitting, storing or facilitating transmission and storage of test content in any form or any information there in whole or part there or by any means that is verbal or written, electronic or mechanical, or taking away the rope paper supply in the exam center or found to be in authorized possession of test content will be considered as serious misconduct will be debarred, disqualify from exam. Disciplinary and legal action would be taken against such candidate as per rule and such matter would be reported to police if necessary. इसका मतलब ये है फ्रेंड कि जो भी एसएससी का एग्ज़ाम दे के निकलेगा, जो भी स्टूडेंट एग्जामिनेशन दे के निकलेगा, वो डायरेक्टली ये वाला कोई भी क्वेश्चन रहे वो आप बाहर में डिस्क्लोज नहीं कर सकते हैं। इसका बोलने का मतलब ये है। अब इसका आगे में देखते हैं, candidate must also refrain from creating any obstructing during the conduct of exam. If any candidate is found obstructing the conduct of exam or creating disturbance at the exam venue, candidate shall be summarily cancelled. Such candidate shall also be liable to be debarred from future exam of the commission. Legal proceeding could be initiated against him. यहाँ पर क्लियर ही मेंशन नहीं है कि आप सेंटर का बाहर में भी एग्जामिनेशन का एनालिसिस कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं। आप यहाँ पर देखिएगा तो एक चीज़ आपका सिंपल लिखा हुआ है, इन द एग्ज़ाम सेंटर लिखा हुआ है, देख लीजिए, in the exam centre, in the exam centre लिखा हुआ है। यही है एसएससी का। और एसएससी का देख लीजिए, अब Exam review नहीं होगा। Exam review होता था तो आपको फ़ायदा होता था कि नहीं, इसके बारे में आप हमको कमेंट करके बताइए। और हम ये बता दे देना चाह रहे हैं कि मेरा भी एग्ज़ाम छः तारीख को है, हम उसका प्रूफ दिखाना चाह रहे हैं, दिखा रहे हैं मेरे दोस्त।
देख लिए मेरे दोस्तों, ये वाला मेरा एग्ज़ाम डेट आ गया है। मेरा नाम मुकेश महतो है। यहाँ पर देख लीजिए छः तारीख दसवां महीना 2021 को है। रिपोर्टिंग टाइम है ग्यारह बजे है। रांची में मेरा एग्ज़ाम दिया है। यही वाला हम हम बता रहे हैं। और हम छः तारीख को जाएंगे तो एग्ज़ाम रिव्यू वहाँ पर देंगे, और एग्ज़ाम रिव्यू वहाँ पर देने के लिए नहीं भी मिलेगा तो हम घर आएंगे और घर में क्वेश्चन बताएंगे क्या क्या क्वेश्चन आया, कैसा आया। और पाँच तारीख को मेरा एक दोस्त का भी एग्ज़ाम है, पाँच तारीख का भी हम रिव्यू देंगे कि क्वेश्चन कैसा आया, कैसा था, इजी था, मॉडरेट था या हार्ड था, जैसा भी क्वेश्चन आएगा हम उसका बताएंगे। ओके मेरे दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि हम हर हर वीडियो जो भी अपलोड करें आपके पास पहुंचे। हम बहुत पल पल का खबर देते रहते हैं। ओके मेरे दोस्त, thanks.